हेलो एवरीवन, अब हम Centre of Ring की डेफिनेशन देख लेते हैं कि क्या होती है और फिर इससे रिलेटेड छोटा सा थ्योरम करेंगे। बेसिकली रिंग अगर मैं इसको डिफ़ाइन करूं, मतलब इसकी डिफ़ाइन कैसे होगी कि let R be R ring, यानी कि हमारे पास आर रिंग है, then the set of elements of R which commute with every element of R, with every element of R forms the center of R. That is कि अगर मैं सेंटर ऑफ आर को सी से रिप्रेजेंट करूं तो हमारे पास बेसिकली ऐसा सेट बनेगा कि कोई भी एक्स आर से बिलोंग कर रहा है such that A X is equal to X A for all A belongs to R के लिए। अब Centre of Ring को हमने डिफाइन किया, क्या कहते हैं कि let R be a ring, R कोई भी हमारे पास रिंग है, then the set of elements के आर के वो एलिमेंट, मतलब आर में फॉर एग्जांपल अगर हम देखें आइडेंटिटी है, आइडेंटिटी जो है वो हर एलिमेंट के साथ कम्यूट करती है, ठीक है, तो इसका मतलब है कि आइडेंटिटी सेंटर में मतलब बिलोंग कर जाएगी। इसी तरह से हम रिंग का कोई एक और एलिमेंट लेंगे, उससे चेक करेंगे कि आया कि वो सारे एलिमेंट्स के, रिंग के सारे एलिमेंट के साथ कम्यूट करता है, तो वो भी सी में लिख देंगे। इस तरह से जो जो एलिमेंट्स कम्यूट करते जाएंगे वो वो सेंटर में आते जाएंगे। इसलिए वो कहता है कि let R be a ring, R कोई भी रिंग है, then the set of elements of R, तो आर के वो elements which commute with every element of R, जो कि आर के हर एलिमेंट के साथ कम्यूट करें, वो क्या फॉर्म करेंगे, Centre of Ring. और Centre of Ring में मतलब एक्स अगर आर से बिलोंग कर रहा है तो एक्स अगर वो रिंग के सारे एलिमेंट के साथ कम्यूट करता है तो that means कि वो फिर एक्स जो है वो सेंटर से बिलोंग करेगा। आ, अब इससे रिलेटेड एक छोटा सा थ्योरम करेंगे, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में करती हूँ।